So hello everyone, this is Divyanshi, welcome to gyanoday ke guru ji. बच्चों हम लोग ना आज के Class में क्या करेंगे, हिंदी के अनिवार्य संस्कृत के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर को करेंगे। मतलब जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे तो उनमें कौन से महत्वपूर्ण है वो आज की Class में हम लोग इनको कंप्लीट करेंगे। ओके बच्चों, तो एक बार आप सभी फटाफट टाइम पे आ जाइए। ओके, तो देखिए एक चीज है ना बच्चों कि हम लोगों ने ना पिछली क्लासेस में अनिवार्य संस्कृत के महत्वपूर्ण गद्यांशों को भी कर लिया था, पद्यांश भी कर चुके हैं, और आज की Class में जो आपके एग्जाम में आता है यानी हिंदी के पेपर में बच्चों अति लघु उत्तरीय प्रश्न आते हैं तो वो कौन-कौन से महत्वपूर्ण है, किसकी आपको प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए, वो हम लोग आज की Class में पूरा क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। ओके, तो हमारी Class बच्चों class 10th Hindi अनिवार्य संस्कृत के ना हम लोग क्या करेंगे, प्रश्नोत्तर करेंगे। मतलब जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न है और पिछले वर्षों में पूछे गए वही करेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगी कि आपका रिवीजन भी अच्छे से होगा और आप उनको तैयार भी कर सकते हैं। हमारी Class को स्टार्ट करने से पहले बच्चों हम लोग क्या करते हैं कि ये टाइम टेबल आपके लिए भी जरूरी है जानना कि हम लोग इसी तरीके से अपनी क्लासेस को फॉलो कर रहे हैं, मतलब एक एक करके हम लोग टाइम पे पूरी Class करते हैं। देखिए 15 फरवरी की अगर बात करें तो हम लोग ऑलरेडी क्लासेस कर चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने ये दोनों Class करी थी 15 फरवरी को। ओके, ये इसलिए बताना जरूरी है बच्चे कि जो बच्चे अनजान हैं उनको ये पता होना चाहिए। फिर 16 फरवरी की सुबह शाम ये दो क्लासेस हुई थी ये TOPIC पर, जिसमें हम लोगों ने गद्यांश पद्यांश या इनके ये किए थे। ओके, फिर उसके बाद अगर हम बात करें बच्चों 17 फरवरी को हम लोगों ने अनिवार्य संस्कृत के महत्वपूर्ण गद्यांशों को किया था। जिन बच्चों ने नहीं देखा है वो इस Class को देख सकते हैं। फिर शाम के समय हम लोगों ने व्याकरण मैराथन किया था, जिसमें सारे इंपॉर्टेंट TOPIC को डिस्कस किया था, मतलब उसमें हम लोगों ने कॉन्सेप्ट को समझा था। ओके, फिर 18 फरवरी की Class में आपको पता है कि क्या हुआ था, हिंदी का मैराथन नहीं हुआ था बल्कि साइंस का मैराथन हुआ था। ओके, तो फिर उसके बाद 19 फरवरी की बात करें बच्चों तो सुबह हम लोगों ने किया था कल की Class में अनिवार्य संस्कृत के पद्यांश, और शाम को हम लोगों ने Model Paper किया था जिसमें काफी अच्छा रिस्पॉन्स आप सभी का रहा था। ओके, फिर उसके बाद 20 फरवरी की बात करें यानी आज की Class की बात करें बच्चों तो सुबह थोड़ा सा ये टाइम का थोड़ा सा ये हो गया है, लेकिन आपको पता है कारण कि अनिवार्य संस्कृत के हम लोग प्रश्नोत्तर करेंगे और फिर शाम को हम लोग ना 7 बजे फिर से एक Model Paper करेंगे, जिससे आपको पूरा पैटर्न क्लियर होगा कि हाँ ऐसे ऐसे प्रश्न हमारी परीक्षा में आएंगे बच्चों। ठीक है, तो एक बार जो है आप सभी शेयर कर दीजिए ताकि समय से बच्चों के पास पहुंच जाए। आज आधा घंटा लेट इसलिए हुआ कि कुछ कारण की वजह से उसका टाइम थोड़ा सा चेंज करना पड़ गया बच्चों, ठीक है। तो बच्चों को स-, जो है आप शेयर करिए ताकि उन्हें पता चले कि नहीं क्लास आज साढ़े दस बजे हो रही है, ठीक है। तो इससे जो है उन्हें पता चल जाए। और कल के लिए बच्चों तैयार रहिएगा, क्योंकि कल हम लोग हिंदी का पूरा महामैराथन करेंगे, मतलब हर एक चीज़ का रिवीजन करेंगे जितना हमने इन दिनों पढ़ा है और जो आपकी परीक्षा के लिए ज़रूरी है। तो कल सुबह जो है दस बजे से आप सभी तैयार रहिएगा, हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, ओके, कल सुबह दस बजे। अब बात कर लेते हैं बच्चों कि ये एक्स्ट्रा क्लासेस आप सभी को इससे मिल जाएंगी, पहले भी ऑलरेडी दी गई हैं, है ना। अब हम लोग अपने TOPIC पर आते हैं कि जो हमें अपनी Class में करना है बच्चों। ओके, बच्चों की संख्या लगातार बढ़ रही है, काफी अच्छा लग रहा है देख करके, ठीक है बच्चों। हाँ, तो देखिए क्या है कि आप अब आप सोच रहे होंगे मैम यहाँ पर प्रश्न नंबर आठ क्यों लिखा है, अभी तो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं ना। तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बच्चों, आठ लिखने का यहाँ पर ये कारण है कि जब आपको प्रश्न पत्र मिलेगा ना, उसमें प्रश्न संख्या आठ ही होगी जहां पर आपको ये प्रश्नोत्तर करने होंगे। समझ रहे हैं हमारी बात को कि यहाँ पर हमने क्यों लिखा है प्रश्न नंबर आठ, है ना। प्रश्न संख्या आठ इसीलिए है कि आपके प्रश्न पत्र में प्रश्न नंबर आठ में ही आपको दो कोई बहुविकल्पी, सॉरी बहुविकल्पी नहीं, अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को करना होगा। पूछा ऐसे ही जाएगा आपकी परीक्षा में, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। आपको सिर्फ दो करने होंगे, मतलब एक एक नंबर के दो होंगे, टोटल दो नंबर, ठीक है। हम लोग लेकिन ऐसी प्रैक्टिस कर लेंगे बच्चों प्रश्नों की कि उन्हीं में से आपको देखने को मिल जाएंगे, बहुत ही आसान है। अब जैसे प्रश्न नंबर एक है बच्चों, क्या है कि मैं इसको थोड़ा सा स्लो कर देती हूँ। हाँ, प्रश्न नंबर एक है कि वाराणसी नगरी कस्या नघा कूले स्थिता, है ना। वाराणसी नगरी कस्या नघा कूले स्थिता। वाराणसी नगरी कस्या मतलब कौन सी, नघा मतलब नदी और कूले मतलब के किनारे, ओके, स्थिता मतलब स्थित है। तो वाराणसी नगरी कौन सी नदी के किनारे स्थित है? बड़ा सिंपल आंसर है इसका। या अथवा में करके ऐसे प्रश्न बन सकता है बच्चों कि वाराणसी नगरी कस्य कूले स्थिता, वाराणसी नगरी कौन से किनारे स्थित है, ये भी ठीक है। और आपको दिखा कि मैम ये प्रीवियस ईयर में इतने बार ये लगातार पूछा हुआ प्रश्न है तो इंपॉर्टेंट है। और पूरी Class में जितने भी हम लोग प्रश्नोत्तर करेंगे ना बच्चों, उनको साथ में ही तैयार करने की कोशिश करिएगा, बाद के लिए ना छोड़िएगा। अगर प्रश्न आता है कि वाराणसी नगरी कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो क्या लिखेंगे? वाराणसी नगरी है ना, गंगाया नघा कूले स्थिता अस्ति। वाराणसी गंगाया मतलब गंगा नदी के, है ना, गंगा, नघा मतलब नदी के, कूले मतलब किनारे, स्थिता मतलब स्थित और अस्ति मतलब है। अस्ति का अर्थ क्या होगा? है। क्या देखिए कोई भी दिक्कत है? नहीं ना? ओके, तो वाराणसी गंगाया नघा कूले स्थिता। ओके।
अब देखते हैं बच्चों की प्रश्न नंबर दो में क्या है। प्रश्न नंबर दो है हमारे सामने कि कस्या शोभाम अवलोक्य वैदेशिका पर्यटका वाराणसी बहुप्रशंसति। 2012 में ये प्रश्न पूछा गया है कि मतलब इसका यह है कि कस्या मतलब किसकी, शोभा मतलब शोभा को, अवलोक्य मतलब देखकर, वैदेशिका यानी विदेशी लोग, पर्यटका है ना, विदेशी पर्यटक मतलब यात्री, ऐसे समझ सकते हैं ना, पर्यटक वाराणसी की बहुप्रशंसन्ति मतलब बहुत प्रशंसा करते हैं। तो किसकी शोभा को देखकर विदेशी पर्यटक वाराणसी की शोभा मतलब बहुत प्रशंसा करते हैं? प्रश्न का मतलब समझ में आया? तो किसकी शोभा को देखकर बच्चों, कस्या के स्थान पर आपको लिखना है कि गंगाया घट्टानाम, या ना, यानी कि क्या होगा, गंगा नदी के घाटों को, घाटों की शोभाम मतलब शोभा को, अवलोक्य मतलब देखकर, वैदेशिका मतलब विदेशी, पर्यटका मतलब पर्यटक, वाराणसी की बहु प्रशंसन्ति मतलब बहुत प्रशंसा करते हैं। समझ में आया? क्या कोई कठिन लगा? जैसे पहले मैं पूछा कि वाराणसी नगरी कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो आपको पता होना चाहिए गंगा नदी के किनारे। फिर किसकी शोभा को देखकर जो है वैदेशिका बहुत प्रशंसा करते हैं, तो गंगा नदी के घाटों को, है ना, घाटों की शोभा को देखकर बहुत प्रशंसा करते हैं। क्या यहाँ पर कोई भी कठिनाई है बच्चों? नहीं ना। फिर देखिए आगे अगला प्रश्न क्या है हमारे सामने, तीसरा प्रश्न है वाराणस्या कियन्तः विश्वविद्यालयः सन्ति। ये प्रश्न 2000 अ, मतलब 10 और 17 में पूछा गया है बच्चों। फिर अथवा करके आपको ऐसे मिल सकता है कि वाराणस्याम कति विश्वविद्यालयः सन्ति, वाराणसी में कितने विश्वविद्यालय हैं, सन्ति मतलब है। तो क्या बस लिखेंगे आप कि वाराणस्याम त्रयः विश्वविद्यालयः सन्ति। वाराणसी में त्रयः का अर्थ क्या होता है बच्चों, तीन विश्वविद्यालय हैं। ओके, इस तरीके से प्रश्न आपको मिल सकता है देखने को। फिर अगला प्रश्न है बच्चों, चौथा नंबर है कि वाराणसी कस्या भाषायाम केंद्र अस्ति। वाराणसी कौन सी भाषा का केंद्र है? कस्या मतलब कौन सी, भाषाया मतलब भाषा का, केंद्र अस्ति मतलब है। या अथवा में क्वेश्चन ऐसे बन सकता है बच्चों कि वाराणसी कस्या भाषाया केंद्र स्थली अस्ति। बात वही है, बात वही है कि आपको उत्तर में लिखना है कि बच्चों वाराणसी कौन सी भाषा का केंद्र स्थल है, तो वाराणसी संस्कृत भाषाया केंद्र स्थलम अस्ति। वाराणसी संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। <coughs> ओके।
कुछ बच्चे काफी मेहनत करते हुए हम क्लास को देख रहे हैं तो ये आपके काम आएगा बच्चों। अगर आप सुन के भी कर रहे हैं ना तो भी आपके लिए अच्छा है, लेकिन जो बच्चे बैठ करके देख रहे हो वो अगर अपने हाथों में कॉपी पेन ले लेंगे और इनको साथ साथ में ऐसे केवल आंसर आंसर ऐसे लिखते चलेंगे ना तो परीक्षा में मात्राओं की गलती नहीं होगी आपसे। इतनी बात समझ में आई कि वाराणसी संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। फिर उसके बाद अगर बात करें कि बच्चों अगर ऐसा प्रश्न आ जाए, कौन सा नंबर, पांचवा नंबर है आपका, ठीक है। पांचवा नंबर क्या है कि वाराणसी नगरी केसाम संगल, संगम स्थली अस्ति, यानी वाराणसी नगरी केसाम यानी किसकी संगम स्थली है। या फिर अगला क्वेश्चन, वाराणसी कस्य संगम स्थली अस्ति, है ना। तो क्या होगा कि वाराणसी नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थली अस्ति। वाराणसी नगरी विविध धर्माणाम मतलब क्या होगा बच्चों, विविध धर्मों की, है ना, या विभिन्न धर्मों की संगम स्थली अस्ति मतलब है, ठीक है। वाराणसी नगरी विभिन्न धर्मों की संगम स्थली है। कोई भी कठिनाई नहीं अगर आप सुनते हैं एक बार, ठीक है। और आपके एग्जाम में बच्चों चार या पांच क्वेश्चन आएंगे, उनमें से आपको सिर्फ दो करना होगा, दोनों एक एक नंबर के होंगे, दो नंबर का होगा आपके एग्जाम में, ठीक है, ओके। फिर प्रश्न नंबर छह है बच्चों की वाराणसी किमर्थम प्रसिद्धा, वाराणसी किसके लिए प्रसिद्ध है? किमर्थम मतलब क्या होगा बच्चों, किसके लिए, ओके। तो वाराणसी किसके लिए प्रसिद्ध है भैया? वाराणसी विद्या, दर्शन, साहित्य, धर्म, कला, शिल्पार्थ प्रसिद्धा अस्ति। देखिए ये 2023, 22, 19, 13 में पूछा है ये क्वेश्चन, ओके। तो वाराणसी किमर्था प्रसिद्धा, वाराणसी किसके लिए प्रसिद्ध है? वाराणसी विद्या के लिए, दर्शन, साहित्य, धर्म, कला और शिल्पों के लिए प्रसिद्ध अस्ति मतलब है। तो इन सारी चीजों के लिए वाराणसी क्या है बच्चों, प्रसिद्ध है, ठीक है। इतना समझ में आया? फिर आगे बढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको दिख रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है। जितने भी क्वेश्चन, मैं इसका कलर चेंज कर लेती हूँ ताकि जो है आपको ये समझ में आए कि जो ये रेड से लिखा हुआ है, ठीक है। कुत्र मरणम मंगलम भवति, ये आपने वाराणसी चैप्टर में पढ़ा है, है ना। उसमें बताया गया था कि कहाँ मरना मंगल होता है, कहाँ मरना मंगल होता है, कुत्र मरणम मंगलम भवति। अगर परीक्षा में आ जाए आंसर कितना आसान होगा कि वाराणस्याम, वाराणस्याम ये से लग, हाँ, वाराणस्याम मरणम मंगलम भवति, वाराणसी में मरना मंगल होता है या लाभकारी होता है, ओके। बस ऐसे ही आपको आंसर लिखना है।
फिर अगला बात करें कि प्रश्न क्या है बच्चों कि दारा सिकोहा वाराणसी आगत्य किम करोत। दारा सिकोह वाराणसी आकर, है ना, आगत्य मतलब क्या होगा बच्चों, आकर, यानी दारा सिकोह ने वाराणसी आकर किम मतलब क्या, करोत मतलब किया। तो दारा सिकोह वाराणसी आकर, दा, मतलब दारा सिकोह ने वाराणसी आकर क्या किया, ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। और आपने देखा कि मैम ये 2023 और 10 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या बोला है कि दारा सिकोहा वाराणसी आगत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययन करोत। उसने क्या किया था कि दारा सिकोह वाराणसी आगत्य यानी दारा सिकोह ने वाराणसी आकर भारतीय दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया। करोत का अर्थ क्या होगा बच्चों, किया, ठीक है, कोई समस्या नहीं। फिर से बोल दूं क्या, देखिए दारा सिकोह वाराणसी आगत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययन करोत, मतलब भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया। अभी कर लेंगे ना आप, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, क्योंकि जो आपका फर्स्ट चैप्टर है ना बच्चों वाराणसी, उनसे आपको हंड्रेड परसेंट अगर दो क्वेश्चन आएंगे तो एक देखने को जरूर मिलेगा, और ये सारे इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। हाँ और हाँ, एक चीज हमारी ध्यान से सुनिएगा बच्चों आप सभी, जैसे निबंध, पत्र, जीवन परिचय, खंड काव्य में आपको जिला के अनुसार कौन सा किस तरीके से करना है, इन सभी के वीडियो ना अभी जो है ये शेड्यूल किए जा रहे हैं। इसी के बाद हमारी क्लास खत्म होने के बाद आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो उनसे आप दे मतलब उन्हें आप देख लीजिएगा, वहां से आपका पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि हाँ हम कौन से निबंध तैयार कर ले, कैसे पत्र करेंगे, है ना, खंड काव्य में जिले के अनुसार हमें कौन सा खंड काव्य का करना होगा, है ना, जो तीन नंबर का आता है आपकी परीक्षा में, और जीवन परिचय कौन से महत्वपूर्ण होंगे। ओके, तो ये सारी चीजें आपकी बाद में क्लियर हो जाएंगी, मतलब हमारी क्लास खत्म होने के बाद में आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, चलिए इतनी चीजें यहाँ क्लियर है जो मैंने अभी बोला। फिर हमारे सामने बच्चों अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या है, ओके देखिए नौ नंबर क्वेश्चन है बच्चों की कूपा कूपा किमर्थम दुखम अनुभवती। ये आपका जो है दूसरा चैप्टर है अनयोक्त विलासा। अभी तक हम लोग वाराणसी चैप्टर की कर रहे थे, अभी क्या है कि कूपा, कूपा मतलब क्या होता है बच्चा, कुएं, है ना, कुआं। किमर्थम मतलब किस चीज का या किस बात का, और दुखम मतलब दुख, अनुभवती मतलब उसे हुआ। क्या होगा, अनुभवती का अर्थ क्या होगा, हुआ। यानी कुएं को किस बात का दुख था या कुएं को किस बात का दुख हुआ, उसने किस का मतलब अनुभव किया, किस दुख का उसने अनुभव किया, मतलब क्वेश्चन समझ में आ गया ना। तो देखिए अहम मतलब मैं, नितराम मतलब अत्यधिक, नीचा मतलब नीच, अस्मि मतलब हूं, इति मतलब इस, विचार्य मतलब विचार ने, कूपा मतलब कुएं को, दुखम मतलब दुख का, अनुभवति मतलब अनुभव कराया। तो मैं अत्यधिक नीच हूं या गहरा हूं, अस्मि मतलब हूं, इस विचार ने कुएं को दुख का अनुभव कराया। क्या कोई कठिन लगा? नहीं ना बच्चों। दो बार आप लिख लिख के अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो बिल्कुल सही आंसर करके आएंगे परीक्षा में कि मैं अत्यधिक नीच हूं, इसी विचार ने कुएं को दुख का अनुभव कराया। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि 2020-19 में पूछा गया है, तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि मैम 2024 में 100% पूछा जा सकता है, ठीक है। नीर क्षीर विषय हंसस्य का विशेषता अस्ति। नीर और क्षीर, नीर का अर्थ आप जानते हैं क्या होता है, जल, क्षीर मतलब होता है दूध, है ना, के विषय में हंसस्य मतलब हंस की क्या विशेषता है। नीर क्षीर को जैसे हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर हे हंस यदि तुम नीर और क्षीर को अलग करने में यानी दूध और पानी को अलग करने में आलस्य करोगे तो इस संसार में अन्य कौन है जो इस कुल व्रत का पालन करेगा। ऐसे हम लोगों ने अर्थ पढ़ा था ना इस श्लोक का, वहीं से क्वेश्चन बना है। तो क्या होगा, यत हंसा नीर क्षीरम पृथक पृथक करोति, मतलब अगर हंस ही नीर और क्षीर को पृथक पृथक मतलब अलग अलग क्या करोति मतलब करता है, तो इदमेव तस्य विशेषता अस्ति। तो इदमेव मतलब इस प्रकार, तस्य मतलब उसकी, विशेषता मतलब विशेषता, अस्ति मतलब है, तो इस प्रकार यह उसकी क्या है, विशेषता है। क्वेश्चन में यही पूछा है कि नीर क्षीर विषय को मतलब हंस की क्या विशेषता है, नीर और क्षीर को अलग करने में हंस की क्या विशेषता है, तो अगर वो उसे अलग अलग करता है तो यही क्या है, उसकी विशेषता है। ऐसा हम लोगों ने उसमें क्या है बच्चों अर्थ में पढ़ा था। तो कोई भी समस्या नहीं है आपको, वेरी गुड। हम्म, फिर उसके बाद देखिए बच्चों कि अगला क्वेश्चन है, कवि हंसम किम बोधयति। कवि हंस को किस चीज का बोध कराता है, है ना, किस चीज का बोध कराता है, तो क्या कहता है कवि हंस से। देखिए कवि हंस है ना, या हंसम होना चाहिए, बोधयत यानी बोध कराता है, यत की तो त्वया, त्वया मतलब तुम, ठीक है, नीर क्षीर विवेके, नीर क्षीर यानी दूध और पानी को विवेके मतलब अलग करने में, आलस्यम मतलब आलस, ना मतलब नहीं, कुर्यात मतलब करो। तो वो उसे क्या बोध कराता है कि तुम दूध और पानी को अलग करने में आलस्य मत करो। समझ में आई बात बच्चों, बिल्कुल भी कठिनाई नहीं है ना। फिर इसी के साथ हम लोग ना आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपने देखा कि मैम 2019 में ये पूछा गया है और इजी भी है काफी। अम्बोदा कुत्र वसंती। अम्बोदा मतलब क्या होता है बच्चों, बादल, है ना। अम्बोदा का अर्थ क्या होता है, बादल।
कुत्र वसंती मतलब कहाँ बसते हैं या निवास करते हैं, तो अम्बोदा गगने वसंती, कहाँ बसते हैं यानी गगन में, आकाश में। ऐसे आपको बस आंसर लिखना है। कुत्र, कुत्र मतलब क्या होता है बच्चों, कहाँ, तो कहाँ की जगह पर आपको गगने लिखना है, बाकी ऐसे ही कर देंगे अम्बोदा गगने वसंती। ओके, चलिए, तो इस तरीके जो मतलब क्वेश्चन होते हैं बच्चों, इनमें बिल्कुल आपको समय नहीं लगना चाहिए, काफी आसान होते हैं। अब आगे है कि कवि चातकम किम उप, उपदिशति या शिक्षयति, ऐसे करके क्वेश्चन आ सकता है। उन्नीस और बारह में ये पूछा गया है कि कवि चातक पक्षी, हम लोगों ने जब अभी कल की Class में I think एक श्लोक पढ़ा था जिसमें आपको पद्यांश में बताया था कि चातक पक्षी क्या होता है, जो बारिश की पहली बूंदों का ही, वर्षा की मतलब जो पहली बूंदें होती हैं, वर्षा का जो जल होता है उसी का जल वो ग्रहण करता है। बल्कि अगर उसको साफ झील मतलब साफ पानी की झील में भी अगर उसे डाला जाए या उसे दिखाया जाए तब भी वो जल को नहीं पिएगा। तो ऐसा ये चातक पक्षी की बात हो रही है। तो इसमें बोला है कि कवि चातक पक्षी को क्या उपदेश देता है, है ना, वो चीज, या क्या उपदेश दिया कवि ने चातक पक्षी को। तो देखिए बच्चों, कवि चातक कथयति, है ना, कवि जो है चातक पक्षी से कहता है कि यत केचिद वृष्टिव वसुधाम आद्रयन्ति। उसे क्या बताता है कि कुछ, केचिद मतलब क्या होगा बच्चों, कुछ, ध्यान से सुनिएगा आपको समझ में आ जाएगा कि कुछ वृष्टि, वृष्टि भी का अर्थ क्या होगा बच्चों, वर्षा। वृष्टि भी का अर्थ क्या होगा, वर्षा, है ना, वर्षा। और वसुधाम मतलब पृथ्वी को, वसुधाम का अर्थ क्या होगा, पृथ्वी को, आद्रयंती मतलब गीला कर देते हैं। तो कवि ने चातक पक्षी को किसके बारे में बताया था कि कुछ <clears throat> बादल ऐसे होते हैं कि जो वर्षा करके पृथ्वी को गीला कर देते हैं। केचिद, केचिद मतलब कुछ, वृथा गर्जंती और कुछ व्यर्थ में ही गरजते हैं। वृथा मतलब व्यर्थ और गर्जंती मतलब गरजते हैं। यम यम पश्यसि मतलब जिस जिसको देखते हो, तस्य तस्य पुरतः दीन वचनम मा ब्रूहि, उस उसके पुरतः, पुरतः का अर्थ होता है बच्चों सामने, पुरतः का अर्थ क्या होगा, सामने, मतलब जिस जिसको देखते हो उस उसके सामने दीन वचन मत बोलो। क्या होगा, दीन वचन मत बोलो। <coughs> देखिए पुरता मतलब क्या होगा, सामने, दीन मतलब दीन, वचनम मतलब वचन, मां मतलब नहीं, ब्रूहि मतलब बोलो। तो जिस जिसको देखते हो उसके सामने दीन वचन मत बोलो, क्योंकि कुछ बादल वर्षा करके पृथ्वी को गीला कर देते हैं और कुछ व्यर्थ में ही गरजते हैं, मतलब हर एक इंसान एक जैसा नहीं होता है। तो ये जो है उसे शिक्षा देते हैं कवि चातक पक्षी को। ओके, हम्म, फिर अगला प्रश्न है बच्चों की चौदह नंबर क्या है, स्वर्णस्य मुख्य दुखम किम अस्ति। स्वर्णस्य मतलब सोने का, मुख्यम मतलब मुख्य, दुखम मतलब दुख, किम मतलब क्या, अस्ति मतलब है। तो जब हम लोगों ने श्लोक को पढ़ा था कि सोने का दुख क्या है या स्वर्णस्य किम मुख्य दुखम अस्ति, दोनों क्वेश्चन का मतलब वही होगा बच्चों कि सोने का मुख्य दुख क्या है। तो जब हम लोगों ने श्लोक पढ़ा था बच्चों तो उसमें ये पढ़ा था कि सोना कहता है कि ना पीटे जाने से ना तपाए जाने से उसे इतना कष्ट नहीं होता है जितना जब उसे रत्ती के बराबर तोला जाता है तो उसे कष्ट होता है। तो अगर ऐसा प्रश्न आपकी परीक्षा में आ जाए बच्चों तो आप क्या लिखेंगे कि स्वर्णस्य मुख्यम दुखम अस्ति, यानी सोने का मुख्य दुख है, यत मतलब कि, जनाह मतलब लोग, ताम मतलब उसे या उसको, किसको, सोने को, है ना, उसे। किसकी बात हो रही है बच्चों, यहाँ पर सोने की बात हो रही है, ठीक है, सोना, ऐसे समझिएगा। तो उसका मुख्य दुख क्या है कि उसे सोने मतलब उसे जो है गुंजिया, गुंजिया का अर्थ होता है बच्चों रत्ती, है ना, सह मतलब साथ में, तोलयंती मतलब तोलते हैं। तो ऐसे अर्थ समझिएगा कि स्वर्णस्य मुख्य दुखम अस्ति, सोने का मुख्य दुख है कि यत मतलब कि लोग उसे रत्ती के साथ तोलते हैं, है ना। जना मतलब लोग, ताम मतलब उसे, गुंजिया मतलब रत्ती, सह मतलब साथ में, तोलयंती मतलब तोलते हैं, लोग उसे रत्ती के साथ तोलते हैं। अब भूलेंगे तो नहीं, ठीक है, यहीं पर तुरंत तैयार कीजिए, बाद के लिए ना छोड़िए। यहीं पर ऐसा मान के चलिए कि हम तुरंत पढ़ेंगे और तुरंत इसको ध्यान में रखेंगे, नोट कर लेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, पंद्रह नंबर, कोशगतः भ्रमरा किम अचिंतयत। कोशगतः क्या होता है कि कोशगतः कमल के पुट में बैठा हुआ भ्रमरा, भ्रमरा मतलब क्या होता है, भंवरा, किम मतलब क्या, अचिंतयत मतलब विचार करता है, है ना। तो कोशगत यानी कोशगता मतलब कमल के पुट में बैठा हुआ भंवरा क्या विचार करता है। तो कल ही की Class में हम लोगों ने एक पद्यांश पढ़ा था कि कमल सोचता है कि मतलब जब आ, शाम के समय सूर्य अस्त हो जाता है, ठीक है, तो कमल क्या है कि कमल जो है बंद हो जाता है, मतलब जैसे खिला हुआ होता है, जब सूर्य निकलता है तो कमल खिलता है और जब सूर्य अस्त होता है तो कमल क्या हो जाता है, बंद हो जाता है, मतलब संकुचित हो जाता है। ओके, तो उसमें था कि उसके अंदर जो है भंवरा उसका रसपान कर रहा था और जब सूर्य अस्त हो गया, है ना, अस्त हो गया तो जो है वो कमल भी बंद हो गया, अब भंवरा उसके अंदर बंद हो गया। अब वो विचार करता है कि रात मतलब रात बीत जाएगी, फिर सुबह होगी, सूर्य निकलेगा, कमल खिलेगा, तो वो मतलब बाहर आ जाएगा। लेकिन तब क्या होता है कि उसी बीच फिर हाथी आता है और उस कमल को उखाड़ लेता है। तो ऐसा हम लोगों ने उसमें पढ़ा था, ठीक है।
वही ये पूछा है कि कोशगता यानी कमल के पुट में भ्रमरा यानी भंवरा क्या विचार करता है, है ना। तो कोशगतः भ्रमरा यानी कोशगत में कमल के पुट में भ्रमरा भंवरा अचिंतयत मतलब विचार करता है, यत मतलब कि रात्रि गमष्यति मतलब रात बीत जाएगी, सुप्रभातम भविष्यति सुबह होगी, है ना, सुबह होगी, भास्वान उद्देश्यति पंकजाली, और पंकजाली मतलब होगा बच्चों कमलों का समूह, कमलों का समूह क्या होगा, खिलेगा, और भास्वान उद्देश्यति मतलब सूर्य निकलेगा तो कमलों का समूह क्या होगा, खिलेगा, मतलब समझ रहे हैं। हसिष्यति, हसिष्यति का अर्थ होगा यहाँ पर वही खिलना, तो वो यही विचार करता है जब वो कमल के कमल, अच्छा कुछ एक मिनट, जब कमल के उसमें बैठा होता है तो वो यही विचार करता है। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं मैम व्याकरण करा दीजिए, दो दो क्लासेस ऑलरेडी बच्चों, एक अभी हम लोगों ने रिसेंटली ही टाइम टेबल के अनुसार उसकी हम लोगों ने मैराथन क्लास करी थी, जिसमें हम लोगों ने बहुविकल्पी प्रश्न नहीं किए थे बल्कि व्याकरण के सारे TOPIC का कॉन्सेप्ट समझा था कि बच्चों हिंदी व्याकरण से ये ये आपके परीक्षा में आएगा। तो अगर आपने जो भी बच्चे पूछ रहा है कि मैम जो है व्याकरण करा दो, तो मैंने उसमें सारे इंपॉर्टेंट ही कराए हैं, मतलब वही आपके सिलेबस में है, ठीक है, वहीं से <clears throat> आपको प्रश्न भी देखने को मिलेगा, ठीक है बच्चों। हाँ, तो यहाँ तक कोई भी समस्या नहीं कि आप वो, वो विचार करता है। फिर अगला क्वेश्चन है, तो इसके पहले सम्पूर्ण व्याकरण की और व्याकरण की एक मैराथन दो दो क्लासेस हो चुकी हैं, आप उनको देख सकते हैं। मानसिस कहते हैं ना पानी दे देंगे दादा। यदा भ्रमरा चिंतयति तदा गजा किम अक्रोत, यदा मतलब जब, भंवरा चिंतयति मतलब विचार करता है, तदा मतलब तब, गजा, गजा मतलब क्या होगा बच्चों, हाथी, किम मतलब क्या, अक्रोत मतलब किया। जब भंवरा विचार करता है तब हाथी ने क्या किया, क्या किया, या फिर अथवा में ऐसे करके क्वेश्चन भी आ सकता है बच्चों। बस एक सेकंड के लिए रुकिएगा। हाँ, अभी कोई समस्या नहीं। देखिए क्वेश्चन में क्या है बच्चों कि यदा भ्रमरा चिंतयत तदा गजा किम करोत, जब मतलब क्या है कि जब भंवरा विचार करता है तब हाथी ने क्या किया, या फिर गजा काम उजारा, गजा ने किससे उजहार कर दिया था, मतलब उखाड़ लिया था। तो हम लोगों ने ऑलरेडी अभी कल की Class में कितने अच्छे से पद्यांश पढ़ा था कि यदा भ्रमरा चिंतयति मतलब जब भौरा विचार करता है इस बात का कि रात बीतेगी, सुबह होगा, कमल खिलेगा, है ना, इस तरीके से। तदा मतलब तब, गजह मतलब हाथी ने, नलिनी मतलब कमल को क्या कर दिया बच्चों, उजहार मतलब उखाड़ लिया। तभी क्या हुआ कि वो बैठा विचार ही कर रहा था, तब तक हाथी आया और उसे उखाड़ लिया उसने। ओके, इतनी समस्या अभी कोई भी नहीं है ना बच्चों। फिर अगला प्रश्न है हमारे सामने, वीरः केन पूज्यते।
वीरः केन पूज्यते, कितना इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आप देख सकते हैं लाइन लगी हुई है लगातार पूछे जाने की, है ना बच्चों। हम्म अभी देखिए कि आपने देखा कि वीरः केन पूज्यते वेरी इंपॉर्टेंट है, 2020, 19, 17, 16, 15, मतलब ये लगातार पूछा गया है क्वेश्चन, तो कितना इंपॉर्टेंट है। इसमें है कि वीरः केन पूज्यते, वीर किसकी पूजा करते हैं, तो यहाँ पर यह है बच्चों कि वीरः वीरेण पूज्यते, वीर के द्वारा, वीर के द्वारा वीर की पूजा की जाती है, मतलब होगा, ठीक है। पूज्यते मतलब क्या होता है बच्चों, पूजा की जाती है। तो वीरः वीरेण पूज्यते, वीर की वीर के द्वारा पूजा की जाती है। अगला क्वेश्चन है अलछेंद्रा का आसीत, अलछेंद्रा कौन था, कहा मतलब क्या होगा बच्चों, कौन था। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि अलछेंद्रा कौन था, तो कौन था बच्चों, ये वीरा वीरेण पूज्यते आपका थर्ड चैप्टर है, उसी का है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, मतलब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो अलछेंद्रा यवन राजा आसीत, अलछेंद्रा का <clears throat> का आसीत, तो अलछेंद्रा यवन राजा आसीत, है ना। फिर उसके बाद जैसे अगला क्वेश्चन बात करें बच्चों, इंपॉर्टेंट है, पुरुराजा का आसीत। अब पुरुराज कौन था, अगर ऐसा आता है कि अलछेंद्र कौन था, अलछेंद्र, तो आपको पता होना चाहिए कि वो यवन राज यानी यवन राजा था। ओके, पुरुराजा का आसीत, पुरुराजा भारतस्य एकः वीरा नृपा आसीत। देखिए पुरुराज भारतस्य मतलब भारत का, एकः मतलब एक, वीरः मतलब वीर और नृपः मतलब राजा, आसीत मतलब था। तो पुरुराज भारत का एक वीर राजा था। समझ में आया? कर लेंगे, कोई समस्या नहीं है बच्चों, ठीक है। इसे स्टार बना करके करिएगा। ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि ये वाले क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। अगला क्वेश्चन है बच्चों, गीताया का संदेशा, गीताया मतलब गी, गीता का क्या संदेश है। ओके, ये भी इंपॉर्टेंट है, या इस तरीके से बन, बन जाता है कि पुरुराजा गीताया के संदेशम अकथयत, पुरुराज ने गीता के, के मतलब कौन सा संदेश उसने बोला। ओके, तो देखिए गीताया संदेशा अस्ति, गीताया का संदेश क्या है कि हतो वा प्रापस्य स्वर्ग जित्वा भोजसे महीप, है ना। ये इस तरीके से अगर इस तरीके से क्वेश्चन आता है, मतलब दोनों में से अगर किसी भी तरीके का आता है तो आप क्या करेंगे, गीताया संदेशा अस्ति, गीता का संदेश है कि हतो वा प्रापस्य स्वर्ग जित्वा भोजसे महीप। ओके, हम्म फिर हमारे सामने है बच्चों कि जो है।
आगे नंबर ये क्वेश्चन है, इसमें ये आज ये समस्या हो रही है। ओके, देखिए पुरुराजा केन सह युद्धम अक्रोत। 21 नंबर प्रश्न क्या है कि पुरुराजा केन सह युद्धम अक्रोत। पुरुराज ने केन मतलब किसके, सह मतलब साथ में, युद्धम मतलब युद्ध, अक्रोत मतलब किया। तो पुरुराज ने किसके साथ युद्ध किया? तो आपको पता होना चाहिए कि पुरुराजा अलछेंद्रेण सह युद्धम अक्रोत, पुरुराज ने अलछेंद्र के साथ युद्ध किया। सह मतलब साथ, युद्धम मतलब युद्ध, अक्रोत मतलब किया। तो पुरुराज ने अलछेंद्र के साथ युद्ध किया। ओके, हम कोई बच्चा कह रहा कि मैम गुंजाया की जगह रत्ती लिख सकते हैं, नहीं रत्ती उसका हिंदी अर्थ होगा, ठीक है। अगर जब आप करेंगे अपनी परीक्षा में तो गुंजाया ही लिखिए। कोई बच्चा कह रहा था मैंने उसका नाम नहीं देखा। फिर उसके बाद देखिए 22 नंबर है कि वीर भावो किम कथ्यते, वीर का भाव क्या कहता है? वीर भावो ही वीरता कथ्यते, वीर का भाव कहता है कि मतलब वीर भावो ही वीरता कथ्यते, ऐसे लिखिएगा। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये छोटे छोटे हैं लेकिन एक बार आपको पता होने चाहिए कि क्या है, ठीक है। भारतम एकम राष्ट्रम इत विरुद्धम कस्य उक्त। भारतम एकम राष्ट्रम इत मतलब भारत एक राष्ट्र है, इति विरुद्धम कस्य उक्त, इसके विरुद्ध किसकी मतलब उक्ति है या किसने ऐसा कहा? तो भारतम एकम राष्ट्रम इत विरुद्धम इयम अलछेंद्रस्य उक्ति, भारत एक राष्ट्र है, इसके विरुद्ध किसने ऐसा ये बोला था? इयम अलछेंद्रम उक्ति। यह किसकी उक्ति थी बच्चों? अलछेंद्र की। ओके, हाँ। फिर अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 24 नंबर है, ग्रामीणान उपहसन नागरिका किम अकथयत। कितना है? 2010 में ये पूछा हुआ है कि ग्रामीणान उपहसन नागरिका किम अकथयत। ग्रामीणान मतलब ग्रामीणों ने, उपहसन मतलब उपहास करते हुए, नागरिका मतलब नागरिकों से, किम क्या, अकथयत मतलब बोला। तो देखिए नागरिका अकथयत, नागरिक ने कहा मतलब शहरी व्यक्ति ने कहा, यत कि ग्रामीण मतलब ग्रामीण, अद्यापि मतलब आज भी, अद्यापि का अर्थ क्या होगा? आज भी, पूर्वत मतलब पहले की भांति, अशिक्षिता मतलब अशिक्षित है, आज्ञाश्च, चा मतलब क्या होगा बच्चों? और, ठीक है, आज्ञा मतलब ऐसे, आज्ञाश्च का मतलब ऐसे समझिएगा, चा मतलब और, और आज्ञास मतलब क्या होगा? अज्ञानी, अज्ञानी संति मतलब है। तो देखिए नागरिक ने कहा, नागरिक ने क्या कहा कि ग्रामीण आज भी पहले की भांति अशिक्षित और अज्ञानी हैं। ओके, अशिक्षित और अज्ञानी है। ना तेषाम विकासा, ना तो तेषाम मतलब उनका, विकासा मतलब विकास हुआ है ना, अभवत मतलब क्या होगा बच्चों? हुआ। ना चा भविन्तुम शक्नोति, ना मतलब नहीं, चा मतलब और, भविन्तुम मतलब हो, और शक्नोति मतलब सकता है। तो नागरिका ने क्या बोला कि ग्रामीण आज भी पहले की भांति अशिक्षित और अज्ञानी है, ना तो उनका विकास हुआ है और ना हो सकता है। समझ रहे हैं? ऐसे लिखेंगे आप आंसर। यहां तक कोई भी समस्या नहीं है। हम्म, ओके। फिर उसके बाद है कि बच्चों 25 नंबर, कह प्रथमा प्रथमम पहेलिकाम पृच्छति, मतलब कौन पहले पहेली पूछता है? तो कौन पूछता है बच्चों? प्रथमम पहेलिकाम ग्रामीणः पृच्छति। प्रथम पहेली किसने पूछी थी? ग्रामीण ने पूछा था, ठीक है। पदेन विना किम दूरम यति, बिना पैरों के कौन दूर दूर तक जाता है, ठीक है। तो पत्रम पदेन विना दूरम याति, मतलब पत्र बिना पैरों के दूर दूर तक जाता है। स्टार बना के ये क्वेश्चन लिखिएगा कि बिना पैरों के कौन दूर दूर तक जाता है, तो पत्र बिना पैरों के दूर दूर तक जाता है। 27 नंबर है बच्चों कि का पहेलिकाया उत्तरम दान्तुम समर्था न अभवत। तो देखो नागरिका पहेलिकाया उत्तर दान्तुम न न समर्था न अभवत, मतलब कहा मतलब कौन पहेली का उत्तर देने में समर्थ नहीं हुआ, कौन पहेली का उत्तर देने में समर्थ नहीं हुआ? तो नागरिका यानी शहरी व्यक्ति। नागरिका का अर्थ क्या होगा? शहरी व्यक्ति पहेली का उत्तर देने में समर्थ नहीं हुआ। समझ में आई इतनी बात? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके का बन के आपके एग्जाम में आ सकता है। अच्छा बच्चों देखिए, यहाँ पर टोटल प्रश्नों की संख्या हमने 60 रखी है। तो 60 में ये है ना कि आप मतलब पहले भी पढ़े हैं तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा सभी का और इम्पोर्टेंट भी है। और मैंने सामने उनके डाल रखा है कि कौन सा प्रश्न कितने बार पूछा गया है, ठीक है। तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि मैम ये इंपॉर्टेंट है। ग्रामीणस्य पहेलिकाया किम उत्तरम आसीत। ग्रामीणस्य यानी जो गांव का निवासी था, है ना, तो ग्रामीण का पहेली, है ना, पहेलिकाया मतलब पहेली का, किम मतलब क्या, उत्तरम मतलब उत्तर, आसीत मतलब था। तो गांव वाले ने जो पहली पूछा था बच्चों उसका उत्तर क्या था पूछा है, तो ग्रामीणस्य पहेलिकाया उत्तरम आसीत पत्रम। बस आपको पता होना चाहिए कि ग्रामीण की पहेली का उत्तर पत्र था। समझ में आई इतनी बात? ठीक। और इंपॉर्टेंट है, इससे भी स्टार बनाइएगा, ठीक है। हाँ ओके, हाँ इससे ना ये अच्छा देखिए बच्चों, ये जो आज की क्लासेस हैं ये आपको जो मिलने वाली हैं, ठीक है। शाम छह बजे निबंध व पत्र की मिल जाएगी, कौन से महत्वपूर्ण है ये सुनिएगा ध्यान से, ठीक है। तो शाम को छह बजे आपको निबंध व पत्र की मिल जाएगी। फिर शाम सात बजे हम लोग हिंदी का Model Paper करेंगे, वो वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि वहां से पता चलेगा कि ऐसे ऐसे ये जो है क्लासेस होंगी। फिर रात नौ बजे आपको मिल जाएगा कि सभी जीवन परिचय, जीवन परिचय में कि कौन सा इंपॉर्टेंट है, आप कौन सा तैयार कर सकते हैं, ठीक है। और फिर रात 10 बजे आपको मिल जाएगा बच्चों कि जिलेवार खंड काव्य में जो आपको जिले के अनुसार जो है ये लिखना होगा खंड काव्य से संबंधित, ये आपको मिल जाएगा 10 बजे। तो अब आपको पता चल गया कि शाम को 6 बजे निबंध पत्र और 7 बजे, 9 बजे और 10 बजे। ओके, हम्म, अभी जिन बच्चों को समस्या थी अब उन्होंने ये जो है देख लिया होगा। ओके, हम्म, ये सर बच्चों बस एक सेकंड के लिए निबंध और पत्र के लिए जिनको भी समस्या हो रही थी अभी आपका ये क्लियर हो गया है, ठीक है। हम्म, हाँ, अब हम लोग कौन सा कर रहे थे बच्चों? अब कुछ बच्चे ना घबरा गए होंगे कि क्या हो गया। सुनिए, देखिए 29 नंबर क्या क्वेश्चन है अब हमारे सामने, नागरिका कथम किमर्थम लज्जिता अभवत, है ना। तो नागरिका कथम किमर्थम लज्जिता अभवत मतलब किस बात के लिए वो क्या हो गया था, लज्जिता मतलब लज्जित हो गया था। देखिए नागरिका ग्रामीणस्य पहेलिकाया, जो नागरिक था शहरी व्यक्ति, वो ग्रामीणस्य यानी ग्रा-, जो ग्रामीण व्यक्ति था उसकी पहेलिकाया यानी पहेली का उत्तरम मतलब उत्तर, दांतुम मतलब देने में, ना मतलब नहीं, सकनोत मतलब सका। तो ऐसे होगा कि नागरिक ग्रामीण व्यक्ति की पहेली का उत्तर देने में समर्थ नहीं हुआ, ठीक है। अतः नागरिका लज्जिता अभवत, इसीलिए वो नागरिक क्या हो गया था, लज्जित हो गया था। समझ में आई इतनी बात? फिर अगला क्वेश्चन है बच्चों, अंते नागरिका किम अनुभवम अक्रोत, फिर अंत में नागरिक ने क्या अनुभव किया? तो देखिए बच्चों, अंते नागरिका अनुभवम अक्रोत, अंत में नागरिक ने अनुभव किया यत की ज्ञानम सर्वत्र संभवति, कि ज्ञान सभी जगह क्या है, संभव है। तो यहाँ तक आपको कोई भी समस्या नहीं है बच्चों, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है कि ज्ञानम कुत्र संभवति, स्टार बनाइएगा, ज्ञानम कुत्र संभवति यानी ज्ञान कहाँ संभव है, तो ज्ञानम सर्वत्र संभवति, ज्ञान सभी जगह संभव है। ओके, इंपॉर्टेंट है ये भी प्रश्न। ग्रामीणम नागरिकम किम अप-, अपृच्छत, है ना, ग्रामीण ने नागरिक से क्या पूछा? तो क्या पूछा था बच्चों, ग्रामीण नागरिकम एकम पहेलिकाम अप-, अपृच्छत। कितना इजी है कि ग्रामीण ने नागरिक से एक पहेली पूछी, सिंपल। अभी क्या है बच्चों कि देखिए हम लोग इतने ये क्यों कर रहे हैं, इससे आपकी और भी प्रैक्टिस हो जाएगी और ये इतने इजी आंसर हैं कि आप अगर एक बार नहीं दो बार पढ़ लेंगे तो आप फिर कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है।
हाँ, फिर उसके बाद तैतीस नंबर है बच्चों कि न्यायाधीशा का आसीत, न्यायाधीश कौन था, है ना, का मतलब कौन, तो न्यायाधीशा एका दुर्दशा पारसीक आसीत। न्यायाधीश एक दुर्दशा मतलब होता है बच्चों उदंड, या कह सकते हैं हम क्या कह सकते हैं, निडर। निडर आप समझ रहे हैं ना, इसका अर्थ ये होगा निडर। तो देखिए न्यायाधीश एक दुर्दशा मतलब निडर या उदंड, पारसिका मतलब पारसिक, आसीत मतलब था। ओके, फिर चंद्रशेखरा का आसीत बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपकी परीक्षा में। चंद्रशेखरा का आसीत, चंद्रशेखर कौन था, है ना, इंपॉर्टेंट है। देखिए कितने बार लगातार पूछा गया है। तो चंद्रशेखरा एका प्रसिद्धा क्रांतिकारी देशभक्ता चा आसीत, चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त था। ओके, ऐसे समझेंगे, चा मतलब है ना और, तो चंद्रशेखर एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी और देशभक्त था। समझ में आया? तो आपको कोई हिंदी तो वहां लिखनी नहीं होगी जब प्रश्नों के उत्तर करेंगे, लेकिन ये आपको समझाने के लिए हम बता रहे हैं। अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाता है तो आप इसका उत्तर बस ऐसे लिखेंगे, ठीक है बच्चों। हाँ, फिर उसके बाद है बच्चों कि अगला नंबर है पैंतीस नंबर की चंद्रशेखरा की दृशा अस्ति, है ना। तो क्या होगा कि चंद्रशेखरा पुष्टांगा गौर वर्णा षोडश वर्षीय किशोरा अस्ति, मतलब चंद्रशेखर की दृशा अस्ति, किस प्रकार वो दिखता था या किस तरीके का वो था, कौन, चंद्रशेखर। तो देखिए चंद्रशेखर पुष्टांगा का अर्थ होगा बच्चों, पुष्टांगा मतलब पुष्ट अंगों वाला। ओके, गौर वर्णा मतलब गोरे रंग का, गौर वर्णा, वर्णा मतलब क्या होता है, वर्ण मतलब क्या होता है, रंग। तो गौर मतलब गोरे, वर्ण मतलब रंग, गोरे रंग का, षोडश वर्षीय यानी सोलह वर्ष का, षोडश वर्षीय मतलब क्या होगा, सोलह वर्ष का, किशोरा मतलब किशोर, अस्थि मतलब है। तो उसमें यह बताया गया था कि चंद्रशेखर पुष्ट अंगों वाला, गोरे रंग का, सोलह वर्ष का किशोर है। उसके बाद है बच्चों कि चंद्रशेखरा स्वनाम किम अकथयत, चंद्रशेखर ने स्वनाम मतलब अपना नाम, किम मतलब क्या, अकथयत मतलब बताया। तो चंद्रशेखर ने अपना नाम क्या बताया था बच्चों, चंद्रशेखरा स्वनाम आजाद इति अकथयत। ठीक है, इस तरीके से आप अपना आंसर इसका लिखेंगे। यहां तक बच्चों कोई भी समस्या नहीं है, ठीक है, ओके। फिर आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, चंद्रशेखरा स्वपितुः नाम किम अकथयत। चंद्रशेखर ने स्वपितुः मतलब अपने पिता का नाम उन्होंने क्या बताया, तो स्वतंत्रता कस्य पितुः नामा, इस तरीके का भी क्वेश्चन बन सकता है। ओके, तो आप उत्तर में क्या लिखेंगे बच्चों कि चंद्रशेखरा स्वपितुः नाम स्वतंत्रता इति अकथयत। इस तरीके का क्वेश्चन लगातार पूछा गया है कि चंद्रशेखर ने अपने पिता का नाम स्वतंत्र यह मतलब बताया। ठीक है, ओके। फिर उसके बाद है अगला क्वेश्चन बच्चों कि चंद, ये सारे चंद्र आजाद चंद्रशेखर आपका चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए जो जो प्रश्नोत्तर हैं आपके सामने आपको करा दिए जाएंगे। ठीक है, हम्म। चंद्रशेखरा स्वगृहस्य विषये किम अकथयत, चंद्रशेखर ने स्वगृह से मतलब अपने घर के विषय में किम मतलब क्या, अकथयत मतलब बताया। ओके, या फिर चंद्रशेखरा स्वगृहम कुत्र किम अवदत, मतलब उसने अपने घर के बारे में मतलब क्या बताया कि कहाँ है उसका घर। तो चंद्रशेखरा अकथयत, चंद्रशेखर ने बताया यत मतलब कि कारागार एव मम ग्रहम, कारागार ही है ना, एव मतलब क्या होगा बच्चों, ही, मम मतलब मेरा, ग्रहम मतलब ग्रह है। तो चंद्रशेखर ने क्या बताया कि कारागार ही उसका घर है। इतनी बात समझ में आई बच्चों? हाँ। फिर उसके बाद है बच्चों कि 39 नंबर अति लघु उत्तरीय, ऐसे ही प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में। कारागार एव मम ग्रहम कस्य वचनम अस्ति, इस तरीके का भी पूछ सकता है, है ना, कि कारागार ही मेरा घर है, कस्य वचनम अस्ति मतलब ये किसका वचन था या किसने ऐसा ये बोला था। तो कारागार एव मम ग्रहम इति चंद्रशेखरा अवदत, कारागार ही मेरा घर है, ये किसने बोला था बच्चों, चंद्रशेखर ने बोला था। समझ में आया इतना? ओके। फिर अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, दुर्मुखा का आसीत, दुर्मुख कौन था, दुर्मुख कौन था, दुर्मुख है ना, दुर्मुखा चांडाला आसीत, दुर्मुख कौन था, चंडाला, यानी चांडाल था, ऐसे समझिएगा। ठीक है, बस सिंपल है, बस आपको कह की जगह क्या लिखना है, चांडाला लिखना है, अगर आ गया आपकी परीक्षा में तो, क्योंकि इंपॉर्टेंट भी है। भारतम जयतु इत कह वदति, भारत माता की जय ऐसा किसने कहा, मतलब बोलता है, ऐसा कौन बोलता है। ठीक है, तो भारतम जयतु इति चंद्रशेखरा वदति, किसने बोला था बच्चों, चंद्रशेखर ने बोला था भारत माता की जय। जब उसे कोड़े मारने के आदेश दिए जाते हैं तो पहला कोड़ा जब चंद्रशेखर को पड़ता है तो वो बोलते हैं भारत माता की जय, दूसरा दूसरे पर भी बोलते हैं। इसी तरीके से उन्हें पंद्रह कोड़े मारे गए थे, हम लोगों ने चैप्टर में पढ़ा था। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है बच्चों, राष्ट्रभक्ता का आसीत, राष्ट्रभक्त कौन था, तो राष्ट्रभक्ता चंद्रशेखरा अस्ति, है ना, आसीत नहीं सॉरी ये अस्ति होगा। ठीक है, राष्ट्रभक्ता का अस्ति, राष्ट्रभक्त कौन है, तो राष्ट्रभक्त चंद्रशेखरा अस्ति। ओके, सिंपल है। 2011 में आपने देखा कि मैम ये पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है। ओके, फिर है कि मैत्री केन वर्धते, मित्रता से क्या बढ़ता है। ठीक है, मित्रता से क्या बढ़ता है, तो मैत्री सुवचनेन वर्धते, यानी सुवचनेन अच्छे वचन बोलने से क्या बढ़ता है? मित्रता बढ़ती है। सत्येन का वर्धते, है ना, सत्येन का वर्धते या धर्मा केन वर्धते, तो आप क्या करेंगे? सत्येन धर्मा वर्धते, सत्य से धर्म बढ़ता है, ठीक है, सत्य से धर्म बढ़ता है। फिर उसके बाद क्या है बच्चों? पुत्र दर्शनेन का वर्धते, पुत्र के दर्शन से क्या बढ़ता है? तो पुत्र दर्शनेन हर्षा वर्धते। हर्षा का अर्थ जानते हैं ना क्या होता है? खुशी। क्या होता है बच्चों? खुशी। तो पुत्र के दर्शन करने से हर्ष यानी खुशी बढ़ती है। वर्धते का अर्थ क्या होता है बच्चों? बढ़ना। जैसे ये वर्धते मिलेगा ना आपको शब्द, वर्धते मतलब होता है बढ़ना। तो पुत्र के दर्शन से क्या बढ़ता है? खुशी, हर्ष। ओके, फिर अगला है इंपॉर्टेंट है, दुखम केन वर्धते, दुख से क्या बढ़ता है? तो दुखम कुटुंब कलहेन, मतलब जो पारिवारिक कलह होती है ना, लड़ाई झगड़े होते हैं, वो बढ़ते हैं। समझ में आई इतनी बात? ओके, ये मैं इरेज करके आपको इसलिए बता रही हूँ, देखिए ये ना बच्चों, ये वाला भी प्रश्न वेरी इंपॉर्टेंट है, 2010 में पूछा हुआ है प्रश्न, ठीक है। ये हम कलर ना चेंज कर लेते हैं। ओके, फिर अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बच्चों, समुद्र केन वर्धते, समुद्र किससे बढ़ता है? तो समुद्र इंदु दर्शनेन वर्धते, यानी चंद्रमा के दर्शन करने से समुद्र बढ़ता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर अगला अगला जो क्वेश्चन है हमारे सामने कि श्री केन वर्धते, श्री का अर्थ होता है बच्चों लक्ष्मी, श्री का अर्थ क्या होगा? लक्ष्मी से क्या बढ़ता है? तो यहाँ पर उद्यमेन होगा, यानी परिश्रम करने से क्या होता है कि लक्ष्मी बढ़ती है। जब हम मेहनत करेंगे तभी तो पैसा आएगा, है ना बच्चों? हाँ, श्री आएगी, लक्ष्मी आएगी, है ना, इस तरीके से। ओके, अगला क्वेश्चन है कि विद्या केन वर्धते, विद्या से क्या बढ़ता है? तो विद्या अभ्यासेन वर्धते, मतलब विद्या किससे बढ़ती है? विद्या किससे बढ़ती है? तो विद्या अभ्यासेन वर्धते, यानी अभ्यास करने से विद्या बढ़ती है। इसीलिए तो हम लोग अभ्यास ही तो कर रहे हैं, है ना। अच्छा, अब हम इस क्लास में, अच्छा जितने भी बच्चे देख रहे हैं फटाफट बच्चों कि जिसने भी लाइक नहीं किया है प्लीज कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि एक क्लास करने के पीछे कितनी मेहनत होती है, ठीक है। तो जितने भी बच्चे प्रेजेंट टाइम में है वो प्लीज जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है एक बार फटाफट लाइक कर दीजिए, फिर आगे हम लोग अपनी क्लास में बढ़ते हैं, ठीक है बच्चों। हाँ, तो तुरंत कर दीजिए, मतलब फटाफट कर दीजिए। ओके, फिर अगला क्वेश्चन हमारे सामने है बच्चों कि लोभा केन वर्धते, लोभा केन वर्धते, आंसर क्या लिखेंगे? लोभा लाभेन वर्धते, लोभा लाभेन वर्धते। रोगः केन वर्धते, यानी रोग किससे जो है बढ़ता है? तो रोगा अपथ्येन वर्धते, मतलब परहेज ना करने से क्या होता है? रोग बढ़ता है। ओके, कलह केन वर्धते, कलह यानी लड़ाई झगड़े किससे बढ़ते हैं? तो देखिए कलह दुर्वचनेन यानी बुरे वचन बोलने से क्या होता है? कलह बढ़ती है। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपने देखा कि मैम ये देखिए ये लगातार पूछे गए हैं, इनमें से किसी भी तरीके का प्रश्न आपके सामने आ सकता है। किसविद गुरुतरा भूमि, है ना, मतलब भूमि से भी भारी क्या है? किसविद का अर्थ क्या होता है बच्चों? क्या। गुरुतरा मतलब भारी, भूमि मतलब भूमि से, यानी भूमि से भारी क्या है? तो भूमि से भारी क्या है बच्चों? माता गुरुतरम भूमि, माता गुरुतरम भूरे भूमि मतलब भूमि से भारी क्या है? माता है। तो ये आपको आंसर लिखना होगा जब भी आपके इस तरीके से परीक्षा में आएगा। कोई बच्चा पूछ रहा है कि क्या यह लाइव वीडियो है? और क्या, बिल्कुल बच्चा ये लाइव वीडियो है, ठीक है, आपको विश्वास नहीं हो रहा है क्या? ठीक है, फिर अगला है बच्चों चौवन नंबर है कि श्वेत केतु कस्य पुत्र आसीत। श्वेत केतु किसका पुत्र था? ठीक है, आसीत मतलब क्या होगा? था। वेरी इंपॉर्टेंट है प्रश्न क्योंकि 2023 में और 20 में पूछा गया है। तो श्वेत केतु आरु आरुणेय पुत्र आसीत, किसका पुत्र था बच्चों? नाम ध्यान में रखिएगा, आरुणेय। ओके, हाँ। फिर अगला प्रश्न हमारे सामने है विश्वस्य स्रष्टा का। विश्व का सृष्टा मतलब क्या होता है बच्चों? निर्माता। सृष्टा का अर्थ क्या होगा बच्चों? निर्माता। ठीक है, विश्व का निर्माता कौन है? तो विश्व का निर्माता ईश्वर है। समझ में आई बात? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि देख सकते हैं आपकी कितने बार ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। ठीक है, फिर हमारे सामने अगला है बच्चों छप्पन नंबर, भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति। भारतीय संस्कृति का मूल क्या है? भारतीय संस्कृति का मूल क्या है बच्चों, बताना है फटाफट। तो देखिए विश्वस्य स्रष्टा ईश्वरः एक एव अस्ति, यानी विश्वस्य मतलब विश्व का, स्रष्टा मतलब निर्माता, ईश्वरः मतलब ईश्वर, एक मतलब एक, एव मतलब ही, अस्ति मतलब है। तो विश्व का सृष्टा यानी निर्माता ईश्वर एक ही है, अस्ति मतलब है। इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति, इति मतलब यह भारतीय संस्कृति का मूल है, अस्ति मतलब है, तो यह भारतीय संस्कृति का मूल है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप डबल स्टार बना करके इसको नोट कर सकते हैं बच्चों, ठीक है, क्योंकि आपने देखा कि ये क्वेश्चन कितने बार लगातार पूछा हुआ है, ठीक है, कि भारतीय संस्कृति का मूल क्या है। ओके, फिर अगला है बच्चों, पिता कस्मात् उच्चतरः भवति।
पिता किससे उच्चतरा मतलब क्या होगा बच्चों? उच्च है मतलब ऊंचा है, ठीक है। भवति मतलब होता है या है, ओके। कस्मात मतलब किससे, तो क्या है कि पिता खात उच्चतरा भवति। पिता जो है, खात का अर्थ होता है बच्चों आकाश। क्या होता है? आकाश, ये ध्यान में रखिएगा। पिता किससे ऊंचा है बच्चों? आकाश से भी ऊंचा होता है। पिता आकाश से भी ऊंचा होता है। ये प्रश्न पूछा गया है 2017 में, तो बहुत ही क्या है बच्चों, इंपॉर्टेंट है, ओके। अच्छा, कोई बच्चा पूछ रहा है कि मैम हिंदी टू संस्कृत जो है ट्रांसलेट करना आता है क्या? देखिए आपको पता होना चाहिए बच्चों कि आपका जो पेपर है 22 फरवरी को हिंदी का, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, संस्कृत से उसमें क्या-क्या आता है आप, हाँ और हाँ उसमें क्या-क्या आता है ये अगर आप जानना चाहते हैं तो आज शाम को 7 बजे Model Paper होगा बच्चों, ठीक है। Model Paper होगा, उसमें हम लोग वैसे ही क्रम रख करके अनुसार, मतलब उसी के अनुसार हम लोग अपनी प्रैक्टिस करते हैं कि पहले हमारे 20 प्रश्न कैसे आते हैं, फिर आगे जो प्रश्नों का क्रम होता है वो कैसे कैसे पूछा जाता है। तो जो बच्चा ये क्वेश्चन कर रहा है कि मैम संस्कृत में ये आता है क्या, ये नहीं आता है क्या हिंदी वाले में, तो आप हमारी Class में आइएगा शाम को 7 बजे, पूरा हम लोग वैसे ही पैटर्न देखेंगे कि फिर आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या-क्या आएगा हमारी परीक्षा में, ओके। तो शाम को 7 बजे आइएगा जब हम लोग Model Paper करेंगे। वातात् शीघ्रतरम किम भवति, वातात् का अर्थ क्या होता है बच्चों? वायु, ठीक है। शीघ्रतरम मतलब होता है तेज, शीघ्र चलने वाला। किम मतलब क्या, भवति मतलब होता है। तो वातात् शीघ्रतरम मनः भवति मतलब वातात् हवा से भी तेज क्या चलता है? मन, यानी मन हवा से भी शीघ्र यानी तेजी से चलता है, ओके। फिर अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य किम हित्वा सुखी भवेत। मनुष्य किम मतलब क्या है ना, और हित्वा का अर्थ होता है बच्चों त्याग कर। हित्वा का अर्थ क्या होता है बच्चों? त्याग कर। मनुष्य क्या त्याग कर सुखी होता है, ठीक है। सुखी भवेत मतलब सुखी होता है। तो मनुष्य लोभम हित्वा सुखी भवेत, मनुष्य लोभ को त्याग कर सुखी होता है। लोभम मतलब लोभ, ओके। समझ में आई इतनी बात। फिर अगला है क्वेश्चन बच्चों हमारे सामने, किस्विद बहुतरम तृणात। किस्विद मतलब क्या, बहुतरम मतलब होता है बच्चों बहुत ही दुर्बल, ठीक है, दुर्बल। और तृणात का अर्थ होता है बच्चों तिनका, क्या होगा? तिनका, यानी तिनकों से भी अधिक दुर्बल क्या है, तिनकों से भी अधिक दुर्बल क्या है। 2018 में ये प्रश्न बना था, पूरा चांस बन सकता है कि 2024 में आ जाए। तो चिंता बहुतरी तृणात, यानी तन, तिनकों से भी अधिक दुर्बल क्या है बच्चों? चिंता, यानी चिंता तिनकों से भी अधिक दुर्बल है। तो यहां तक बच्चों कोई भी समस्या है नहीं ना? ओके।
तो इस तरीके से हम लोगों ने ना अपने जो है टोटल कितने प्रश्नों को किया बच्चों, 60 प्रश्नों को हम लोगों ने इस Class में पूरे कंप्लीट किया है। अगर इनकी आप प्रैक्टिस कर लेंगे ना इतने, तो मान के चलिए कि आपको जो है ये देखने को मिल जाएंगे, मतलब परीक्षा में इनमें से ही आपको प्रश्न मिल जाएंगे। ओके, अभी कोई अगर आपको समस्या है तो आप पूछ सकते हैं। और जिन बच्चों को इसकी समस्या है कि मैम क्या-क्या आएगा परीक्षा में, तो हमने बोला ना कि बच्चों जैसे कल हम लोगों ने Model Paper किया था, उससे भी प्रयास होगा कि आज हम लोग और बेहतर करेंगे शाम को 7 बजे। तो आप शाम को 7 बजे Class में आना ना भूलेगा, because वहां पर हम लोग Model Paper करेंगे। जैसा पूरा पैटर्न होगा आपकी परीक्षा का पूछने का, विथ सॉल्यूशन, मतलब क्वेश्चन के आंसर के साथ में हम लोग पूरा Model Paper डिस्कस करेंगे। और ये लास्ट ही होगा, अब आप समझ रहे हैं, क्योंकि कल हम लोग पूरी महामैराथन करेंगे कि इन दिनों में हम लोगों ने जितना कुछ भी पढ़ा है उसका रिवीजन करेंगे, और रिवीजन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा क्या है बच्चों, जरूरी भी है, ठीक है। तो उसे हम लोग पूरा रिवाइज करेंगे कल की Class में। कल की और भी बेहतर Class होगी, लेकिन Model Paper आज होगा शाम को बच्चों 7 बजे, वहां आना मत भूलिएगा, ठीक है। हम्म, ओके, यहाँ पर अब ठीक है, फिर हम लोग ना अपने Class को क्या करते हैं, समाप्त करते हैं। इसके पहले आप ये एक बार देख सकते हैं कि इन क्लासेस को आप हम लोगों ने स्टार्टिंग में देखा था बच्चों, ठीक है, कि इसी टाइम टेबल के अनुसार हम लोग अपनी क्लासेस को कर रहे हैं। आज की Class हम लोगों ने सुबह मतलब अनिवार्य संस्कृत के प्रश्नोत्तर भी कर लिया है। इसके पहले इन इन डेट को ये सारी क्लासेस हो चुकी हैं। ओके, फिर हम लोग करेंगे शाम को Model Paper, और कल का पता है आपको कि हम लोग कंप्लीट हिंदी महामैराथन करेंगे, हर एक चीज़ का रिवीजन करेंगे। ओके, तो चलिए फिर ठीक है, अपनी Class को हम यहीं पर करते हैं समाप्त बच्चों, ठीक है। आज के लिए इतना ही कि कैसी लगी है आपको Class कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें बताइएगा, और शाम को 7 बजे ना आना भूलिएगा। ओके बच्चों, ठीक है, फिर बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं शाम को 7 बजे।